नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन की, जिसका बीजारोपण नेहरू रिपोर्ट में ही कर दिया गया था। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि 1928 के नेहरू रिपोर्ट में एक प्रावधान था कि यदि 31 दिसंबर 1929 तक इसमें वर्णित मांगों को अंग्रेजी सरकार स्वीकार नहीं करती है, तब कांग्रेस एक राष्ट्रवादी आंदोलन का सूत्रपात करेगी, अर्थात राष्ट्रीय आंदोलन का सूत्रपात करेगी। इसके अतिरिक्त अगर कारणों की बात करें तो इसके कारणों में एक और पहलू आता है कि नेहरू रिपोर्ट के विरोध में जिन्ना ने अपनी चौदह सूत्री मांगों को सार्वजनिक रूप से कांग्रेस और अंग्रेजी सरकार के समक्ष प्रस्तुत किया। इससे गतिरोध की स्थितियां बढ़ती चली गईं। चूंकि लॉर्ड बर्केनहेड ने एक शर्त रखा था कि आप लोग ऐसे संविधान का निर्माण करें जो सभी वर्गों के द्वारा, सभी राजनीतिक दलों के द्वारा समर्थित हो। उसी मुद्दे को, उसी बिंदु को आधार बनाकर अंग्रेजी सरकार ने ना तो नेहरू रिपोर्ट को माना और ना जिन्ना की चौदह सूत्री को मांगा, माना। इसका प्रत्यक्ष निर्णय, इस आंदोलन के संदर्भ में प्रत्यक्ष निर्णय दिसंबर 1929 में रावी नदी के तट पर लाहौर में जो कांग्रेस का अधिवेशन आयोजित किया गया था, उसमें इसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी। कांग्रेस के अधिवेशन में इसका प्रत्यक्ष रूप से निर्णय ले लिया गया, स्पष्ट निर्णय ले लिया गया कि अब हमारे पास कोई विकल्प नहीं है और आंदोलन चलाना ही पड़ेगा। तो आंदोलन चलाने का निर्णय लेते हुए इसकी बागडोर महात्मा गांधी जी को सौंप दी गई। आगे बढ़ते हैं, आगे अब सविनय अवज्ञा आंदोलन की बात करेंगे। सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ तो हो गया। सविनय अवज्ञा आंदोलन को अध्ययन की सुविधा से कई वर्गों में अगर बांट दें तो हमें इस आंदोलन को समझने में, इस काल को समझने में सुविधा होगी। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने अपनी dandi yatra शुरू की थी और 6 अप्रैल 1930 को ये दांडी पहुंचे थे। तो कहने का तात्पर्य है कि 12 मार्च 1930 से आरंभ होकर यह आंदोलन अप्रैल 1934 तक चला और इन चार वर्षों के दरमियान कई घटनाएं घटित हुई। उन सभी घटनाओं को एक साथ समग्र रूप से समझने के लिए हमें इसे स्प्लिट करना पड़ेगा। इन चार वर्षों में सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित विभिन्न मुद्दों को सेपरेटली कंसीडर करना पड़ेगा, तब हम इस आंदोलन को भली भांति समझ पाएंगे, जिसके लिए हमने इसे लगभग नौ भागों में बांटा है। पहला तो dandi yatra और सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रथम चरण, दूसरा प्रथम गोलमेज सम्मेलन, तीसरा gandhi इरविन समझौता, चौथा द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, पांचवा सविनय अवज्ञा आंदोलन के दूसरे चरण की शुरुआत, छठा सांप्रदायिक पंचाट जो कि रैम्जे मैकडोनाल्ड के द्वारा प्रस्तुत किया गया था, उसके बाद पूना पैक्ट जो गांधी जी और अंबेडकर के मध्य किया गया था, उसके बाद तृतीय गोलमेज सम्मेलन भी संपादित हुआ, उसके बाद अंततोगत्वा सविनय अवज्ञा आंदोलन को गांधी जी ने लोगों में उत्साह की कमी के कारण समाप्त कर दिया, समाप्ति की घोषणा कर दी। आइए आज के इस वीडियो में हम लोग dandi yatra के साथ साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रथम चरण पर प्रकाश डालने का प्रयास करें। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में लिए गए निर्णय के अनुसार सविनय अवज्ञा आंदोलन गांधी जी के द्वारा चलाया जाना था, क्योंकि संचालन की जिम्मेदारी गांधी जी के हाथों में दी गई थी। इसकी शुरुआत होती है 12 मार्च 1930 से, जब गांधी जी ने अहमदाबाद 12 मार्च 1930 इस दिन गांधी जी साबरमती आश्रम में थे, साबरमती आश्रम में थे अहमदाबाद में। इस दिन उन्होंने यात्रा आरंभ की और लगभग 24 दिनों के बाद 6 अप्रैल 1930 को ये दांडी पहुंचे। दांडी नवसारी जिला में पड़ता था और गुजरात में ही पड़ता था और इन दोनों स्थानों की दूरी लगभग 241 मील थी।
गांधी जी के साथ 78 समर्थक थे लगभग, और इन 78 समर्थकों के साथ गांधी जी ने साबरमती आश्रम अहमदाबाद से अपनी यात्रा शुरू की और 241 मील तक पैदल चलकर दांडी नवसारी जिला में पड़ता था और गुजरात में ही पड़ता था, वहां तक ये पहुंचे। इतनी लंबी यात्रा एक बहुत ही कठिन कार्य थी, जिसके लिए सुभाष चंद्र बोस ने इस यात्रा की तुलना दो घटनाओं से की है। पहला, नेपोलियन के नेपोलियन के पेरिस मार्च और मुसोलिनी के रोम मार्च से सुभाष चंद्र बोस ने इस यात्रा की तुलना की थी। इसके बाद 6 अप्रैल से 6 अप्रैल को दांडी पहुंचकर गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा, नमक कानून तोड़ा। चूंकि उस समय जैसा कि हम लोग महात्मा गांधी जी की 11 सूत्री मांगों से भी जान चुके हैं कि उस समय नमक व्यापार पर सरकारी एकाधिकार कायम था और नमक कर लगा लिया जाता था भारतीयों से, तो यह एक ज्वलंत मुद्दा था उस समय। तो नमक कानून भंग करना इस यात्रा का प्रमुख उद्देश्य था। इसलिए दांडी पहुंचकर गांधी जी ने नमक बनाकर इस कानून का उल्लंघन किया और इस प्रकार नमक के निर्माण होते ही सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हो गई। आइए अब बात करते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन की। सविनय अवज्ञा आंदोलन तो 1930 से लेकर 1934 तक छुटपुट तरीके से कभी बंद किया गया, कभी शुरू किया गया और अंततोगत्वा 1934 में समाप्त कर दिया गया। तो चला, लेकिन जिसको हम लोगों ने लगभग 9 भागों में बांटा भी है, लेकिन सविनय अवज्ञा आंदोलन की अगर स्पेसिफिक तरीके से बात करें तो सविनय अवज्ञा आंदोलन एक अहिंसक आंदोलन था।
पूर्णतया अहिंसक आंदोलन था और इसको कई क्षेत्रीय आंदोलनों ने असहयोग आंदोलन की भांति सहयोग देकर मजबूती प्रदान किया था। जैसा कि हम लोग असहयोग आंदोलन के मामले में जानते हैं, मोपला विद्रोह एक तरफ हो रहा था और दूसरी तरफ कई विद्रोह एक साथ असहयोग आंदोलन की मुख्य धारा से जुड़ते हुए राष्ट्रीय स्तर के असहयोग आंदोलन को मजबूत बना रहे थे, मजबूती प्रदान कर रहे थे। उसी प्रकार यहां भी हुआ, इस, इस बार भी हुआ। सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन एक मुख्य धारा थी जिसमें छोटे-छोटे आंदोलनों ने मिलकर उसे मजबूती प्रदान करने का कार्य किया। जैसे कि पूर्वी भारत में चौकीदारी कर चला, चौकीदारी कर के विरुद्ध आंदोलन चलाया गया, चौकीदारी कर के विरोध में आंदोलन चलाया गया। गुजरात, ये सारे अहिंसक आंदोलन थे। गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रांत में करबंदी आंदोलन चलाया गया। संयुक्त प्रांत, गुजरात संयुक्त प्रांत और बंबई, कर्नाटक एवं मध्य प्रांत में जंगल कानून के विरुद्ध विरुद्ध आंदोलन चलाए गए। इस प्रकार विभिन्न क्षेत्रीय आंदोलनों ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की मुख्य धारा को मजबूती प्रदान करते हुए सहयोग की भूमिका में थे। ये तो हो गई इंट्रोडक्शन की बात। अब आइए इसके प्रसार की बात करते हैं। शुरुआत करते हैं हम लोग उत्तर पश्चिमी प्रांत से। उत्तर पश्चिमी प्रांत में इस आंदोलन का नेतृत्व खान अब्दुल गफ्फार खान ने किया था। एक चीज बताना भूल गए कि इस आंदोलन में हर जगह एक चीज कॉमन थी, विदेशी वस्त्रों, विदेशी वस्तुओं का विरोध, शराब का विरोध, नमक बनाया जाना, लगभग हर जगह। मतलब मान के चलिए कि महात्मा गांधी जी की 11 सूत्री मांगों में वर्णित प्रमुख बातों को ये हर जगह किया गया लागू। हर जगह शराबबंदी, हर जगह विदेशी वस्त्रु, वस्तुओं का विरोध, हर जगह <clears throat> कहीं ना कहीं विदेशी सामान का विरोध, वस्त्रों के साथ साथ स्वदेशी वस्तुओं के प्रयोग को बढ़ावा। ये चार चीजें जो थी ना, वो पूरे सविनय अवज्ञा आंदोलन के दरमियान मूल रूप से जनरलाइज्ड फॉर्म में देखने को मिली। उत्तर पश्चिमी प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खान ने नेतृत्व संभाला। इनको बादशाह खां भी कहा जाता है, बादशाह खां। इनका एक और नाम है फक्र ए अफगान। तो उत्तर पश्चिमी भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में इस आंदोलन को खान अब्दुल गफ्फार खां या बादशाह खां या फक्र ए अफगान या सीमांत gandhi ने एक सशक्त नेतृत्व प्रदान किया और उनके नेतृत्व में आंदोलन यहां पर फला, बढ़ा, फूला। इन्होंने एक संगठन का निर्माण किया था, खुदाई खिदमतगार, खुदाई खिदमतगार, जिसका हिंदी अर्थ होता है ईश्वर की सेना। इस संस्था के सदस्य लाल कुर्ती पहना करते थे, इसलिए इस यह संगठन जब सविनय अवज्ञा आंदोलन में शामिल हुआ तो इस क्षेत्र में इस आंदोलन को लाल कुर्ती आंदोलन भी कहा गया।
इन्होंने खान अब्दुल गफ्फार खान ने पश्तो भाषा में एक पत्रिका निकाली थी, पश्तो भाषा में एक पत्रिका निकाली थी जिसका नाम था पख्तून। हालांकि बाद में यह दस रोजा के नाम से प्रकाशित हुआ व्यापक रूप से। चूंकि मोहम्मद अली जिन्ना पूरे मुस्लिम संप्रदाय का प्रतिनिधित्व करना चाह रहे थे और वो कतई नहीं चाह रहे थे कि हिंदुओं के साथ गांधी जी के इस आंदोलन में कोई मुसलमान शामिल हो, इसलिए उन्होंने इनको जंगी पठानों को नपुंसक बनाने वाला इंसान कहा। जंगी पठानों को मतलब लड़ाकू पठानों को नपुंसक बनाने वाले की संज्ञा दी, की संज्ञा दी। इस क्षेत्र में सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित एक महत्वपूर्ण घटना थी कि अंग्रेजी सेना की गढ़वाली बटालियन ने सविनय अवज्ञा आंदोलन में संलग्न भारतीयों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया और यह कार्य, यह निर्णय जो लिया गया था वह चंद्र सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में लिया गया था। यह इस आंदोलन के संदर्भ में उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। चंद्र सिंह गढ़वाली, उनको कोर्ट मार्शल कर दिया गया। इसके बाद हम लोग महाराष्ट्र चलते हैं। वहां भी लगभग हर जगह इस आंदोलन को बढ़ावा दिया गया भारतीयों के द्वारा। लेकिन अगर प्रमुख स्थलों की अगर हम लोग बात करें तो प्रमुख स्थलों में महाराष्ट्र, प्रमुख स्थलों की बात करें तो दो प्रमुख स्थल थे। पहला धरासना और दूसरा वडाला। वडाला आप लोग को याद होगा, शूट आउट एट वडाला एक मूवी आई थी, तो उसके नाम पर आप इसको याद रख सकते हैं, वडाला। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की जो शुरुआत हुई थी dandi yatra से हुई थी। dandi yatra का मतलब है कि गांधी जी साबरमती से दांडी पहुंच चुके थे, जो कि नवसारी जिलो, जिला में है। तो इसका कहने का मतलब यह है कि गांधी जी इस समय, इस आंदोलन की शुरुआत के समय, सविनय अवज्ञा आंदोलन के बा, की बात कर रहे हैं, दांडी में थे। उन्होंने दांडी से घोषणा की कि वो स्वयं धरासना पहुंचकर नमक कानून तोड़ेंगे और इसके लिए वो आगे बढ़े भी, लेकिन रास्ते में उनको गिरफ्तार कर लिया गया। गांधी जी गिरफ्तार कर लिए गए, गिरफ्तार कर लिए गए। चूंकि गांधी जी ने घोषणा की थी तो कहीं ना कहीं यह प्रभावशाली कथन था, तो इसको लागू करना जरूरी था। इसलिए सरोजनी नायडू, सरोजिनी नायडू, नायडू आगे आई और इसका नेतृत्व संभाला। सरोजिनी नायडू के साथ साथ गांधी जी के अफ्रीका के पुराने मित्र इमाम साहब थे और गांधी जी के पुत्र मणिलाल थे। इन तीनों ने मिलकर धरासना में नमक कानून तोड़ा, अर्थात नमक बनाया सरकारी एकाधिकार के बावजूद। इसी प्रकार दूसरा केंद्र था वडाला, वहां भी बड़ी संख्या में लोग पहुंचे और नमक कानून तोड़ा। बड़ी संख्या में लोगों ने नमक कानून तोड़ा।
इस प्रकार उत्तर पश्चिमी प्रांत महाराष्ट्र में यह आंदोलन सफल रहा। आगे बढ़ते हैं दक्षिण भारत की तरफ। दक्षिण भारत में इस आंदोलन की बागडोर मद्रास के एक प्रमुख राष्ट्रवादी नेता सी राजगोपालाचारी ने संभाली थी और कई जगहों पर वाइकुम सत्याग्रह के नेताओं ने भी इस आंदोलन को एक मजबूत नेतृत्व प्रदान किया था। आइए देखते हैं दक्षिण भारत। सी राजगोपालाचारी की सबसे पहले हम लोग बात करें। सी राजगोपालाचारी ने dandi yatra की तर्ज पर त्रिचनापल्ली से त्रिचनापल्ली से बादोख्यम तक की यात्रा की मद्रास में। बादोख्यम ये मतलब पैदल त्रिचनापल्ली से बादोख्यम गए और बादोख्यम में पहुंचकर नमक कानून तोड़ा अपने समर्थकों के साथ। एक तरह से देखा जाए तो गांधी जी की dandi yatra लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत बन गई। लगभग चार या पांच जगहों पर लोगों ने पैदल यात्राएं की। जैसे पहली यात्रा गांधी जी का अनुकरण करते हुए तो यह थी। दूसरा, वाइकुम सत्याग्रह के नेता, वाइकुम सत्याग्रह के जिनमें दो नेताओं का प्रमुख नाम है, वाइकुम सत्याग्रह के दो प्रमुख नेता थे के केलप्पन और टी के माधवन। इन लोगों ने कालीकट से कालीकट से पय्यानूर तक की यात्रा की और पय्यानूर पहुंचकर नमक कानून तोड़ा।
दक्षिण भारत की तीसरी यात्रा जो थी वह आंध्र प्रदेश की महिलाओं ने की थी। आंध्र प्रदेश की महिलाओं द्वारा यह यात्रा की गई थी। आंध्र प्रदेश में महिलाओं ने समुद्र तट पर पहुंचकर नमक कानून तोड़ा। महिलाओं द्वारा नमक कानून का उल्लंघन किया गया, उल्लंघन किया गया। एक और प्रमुख केंद्र था कर्नाटक। कर्नाटक का सैनी कट्टा नामक केंद्र, नमक केंद्र था। मतलब पूरे कर्नाटक में सैनी कट्टा सबसे बड़ा नमक कानून, नमक व्यवसाय का केंद्र था। लोग हजारों की संख्या में सैनी कट्टा पहुंचे, वहां तोड़फोड़ की और स्वयं नमक का नमक <clears throat> बनाना आरंभ कर दिया। इस प्रकार दक्षिण या दक्षिण भारत में भी यह आंदोलन सफल रहा। इसके अतिरिक्त अगर अन्य केंद्रों की बात करें जहां पर नमक कानून के विरुद्ध आंदोलन बहुत दिनों तक चला था, वह था उड़ीसा का। उड़ीसा में पुरी, कटक और बालासोर। बंगाल तो पूरा था, लेकिन बंगाल में लंबे समय तक मिदनापुर में इस नमक कानून के विरुद्ध आंदोलन चलाए गए। असम के सिलहट से लोग नोआखली के निकट समुद्र तट पहुंचे और वहां पहुंचकर नमक कानून का उल्लंघन किया। इस प्रकार यह आंदोलन पूर्वी भारत, उत्तर भारत, दक्षिण भारत, लगभग सारे हिंदुस्तान में यह आंदोलन कह सकते हैं कि सफल रहा। गांधी जी का प्रयास, गांधी जी की सोच सफल थी।
सरकार ने इसका बर्बरता पूर्वक दमन करने का प्रयास किया, जैसा कि पिछले आंदोलन में भी हमने देखा था और सरकार ने प्रयास किया था। जवाहरलाल नेहरू सहित प्रमुख नेता गिरफ्तार कर लिए गए। गांधी जी तो पहले ही गिरफ्तार कर लिए गए थे जब धरासना में पहुंचकर नमक कानून का उल्लंघन करने की घोषणा उन्होंने आरंभ में की थी। तो गांधी जी प्रमुख नेता गांधी जी सहित गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद इत्यादि सभी गिरफ्तार कर लिए गए थे और कहीं न कहीं यह आंदोलन भले सफल नहीं हुआ अंग्रेजी सरकार के द्वारा प्रारंभिक चरण में कुछ देर के लिए दबाने की कोशिश की गई, लेकिन इस आंदोलन की विशेषता थी कि अंग्रेजी सरकार जितना इसको दबा रही थी यह उतना ही व्यापक तरीके से आगे बढ़ रहा था और इसलिए यह चार वर्षों तक चला। इसका, इसके परिणामों की अगर बात करें तो पहले ही चरण में इसने व्यापक परिणाम दे दिए थे। पहला, चौदह अंग कप, अंग्रेजी कपड़ों की मिलें बंद हो गई थी। चौदह मिलों को अंग्रेजी सरकार को बंद करना पड़ा था, को बंद करना पड़ा था। भारत का समग्र आयात घटकर एक तिहाई हो गया। सिर्फ सिगरेट के मामले को अगर देखें तो सिगरेट का आयात, मतलब भारत जो मात्रा में लाई जा रही थी, सिगरेट का आयात घटकर एक बट्टा छह भाग हो गया। इस प्रकार और इन्हीं गतिरोधों के, इन्हीं परिस्थितियों के मध्य अंग्रेजी सरकार ने प्रथम गोलमेज सम्मेलन की घोषणा कर दी, जिसको हम लोग अगले अध्याय में पढ़ने का प्रयास करेंगे। और बहुत ज्यादा, बहुत सारी रोचक बातों, बातों से रूबरू होने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।